खराट। आहलो फ्रेंग्स आप सबका स्वागत है फिर से हमारे डिजी टेक एज़नसी के इस सैनेल पे दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो रहेगा यद फिर आजका जो हमारा ये सिरी चलेगा यह अंदर में जैतनी वीडियो यहां पे अपलोड करेंगे सभी में एक e-commerce website हम यहां पर design करेंगे जो की website आपको यहां पर दिख रहा है इस परकार की website होगा और मेरे पास यहां पर three designs है ठीक है जैसा कि अगर आप अभी यहां पर देखेंगे तो यह हमारा जो first design है जो कि आप देख सकते हैं यह कुछ इस परकार से और अगर यहां पर हम second design की बात करें तो यह हमारा second design है जो कि आप यहां पर देख सकते हैं यह हमारा second design है और यह भी website आपका e-commerce का ही website है और इन तीनों वेबसाइट में से जिसका भी डिजाइन जिसका भी लुक आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज आप लोग कमेंड कीजिएगा तो फिर हम उसी प्रकार से उस वेबसाइट को डिजाइन करेंगे और एक वेबसाइट है जो कि हम आपको यहां पर देखाना हम अपनी होस्टिंग में और सब डॉमेंड पर विड़क्रेंग को इंस्टॉल करते हैं अभी आप देख सकते हैं यह जो हमारा एड्मील पैनल है वर्टपरेस का यह हमारा यहां पर ऑपन हो चुका है अभी हम यहां पर क्या करेंगे हैं कुछ वोडप्रेस का सेटिंग करे पेज करें быстр और सबसे पहले दोस्तों यहां पर प्यापर सर्थ में क्लिक करेंगे और हम Si season पर यहां पेज बनाया हुआ है और home name से page बनाने के बार फिर से हम जाएंगे WordPress के DeskBoard में एक बार यहां से हम पहले एक theme को यहां पे इंस्टॉल करेंगे हमें और यहां पर यहां पर तूम वह फोंपिजेगा और यहां पर आपको add new theme पर आप क्लिक करेंगे और add new theme पे आप click जैसे करेंगे तो आपके साबने बहुत सारा यहाँ पे themes आ जाएगा जो की आप इसमें से किसी भी theme का use कर सकते हैं तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे यहाँ पे search box पे हम यहाँ पे search करते हैं e-commerce और जैसे हम यहाँ पे e-commerce लिखेंगे तो मेरे पास यहाँ पे e-commerce के बहुत सारे यहाँ पे themes आ जाएगा ठीक है तो आज के इस video हम का इनमें से किसी एक theme का use करेंगे जो की हम देख लेते हैं कौन सा theme यहाँ पे बढ़िया रहेगा तो यहाँ पे suppose आज हम इसी theme का यहाँ पे install करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं shop front e-commerce नाम का एक theme है इसी theme को हम यहाँ पे install करेंगे और इसको हम यहाँ पे activate करेंगे और इसी theme करेंगे आप इन में से कोई भी theme कोई भी design आप यहाँ पे upload कर सकते हैं यहाँ पे कोई भी design आप यहाँ पे रख सकते हैं वह आप पे depend करता है तो अभी हम इस theme को यहाँ पे active करेंगे और active करने के बाद देखते हैं आगे क्या-क्या process आता है तो यह theme जो है हमारा यहाँ पे active हो चुका है तो अभी हम फिर से जाएंगे theme वाले option पे और यह theme हमने अभी install किया है और बागी बाद जो भी themes हमारे पास है उन सभी themes को हम यहाँ पे delete करेंगे ठीक है क्योंकि इन सभी themes के हमें इस website पे कोई जरूरत है नहीं तो इस सबसारे theme को हमने यहाँ पे delete कर दिया और एक ही theme को यहाँ पे रखेंगे जो कि हमारा यहाँ पे shop front e-commerce नाम का जो theme है वही shift theme देगा यहाँ यहाँ पे setting आपको और करना यहाँ पे enable auto update जो है इसको आप यहाँ कर दिजे ताकि जब भी इस theme में कोई भी update आता है तो automatic आपका जो theme है वह update हो जाएगा राइट उसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे जाएंगे सबसे पहले setting के अंदर में और यहाँ पर जो है यहाँ पर हम general setting के अंदर में जाते हैं और general setting के अंदर में यहाँ पे आपको आप इसको यहाँ पर रहने दे ठीक है और उसके बाद site icon में site icon में अपने website का यहाँ पर icons लगा सकते हैं और url में आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है और membership जो आप यहाँ पर देख रहे हैं इसको आपको agree करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको time zone अगर आप इंडिय तो यह हमारा setting हो गया है उसके बाद हम क्या करेंगे पर्मा फोड़िक के अंदर में आएंगे और पर्मा फोड़िक करना है इसके बाद यहाँ पर reading के option में आएंगे और home page display में यहाँ आपको second number को में पास जब हम इसको करेंगे और हम यहां पर हम सेट करेंगे और हम हम सब्सक्राइब करेंगे और मेरे पास दो प्लग इंसे का विबड देक्टिवेट करेंगे और हम बाद में इसे पर आक्टिवेट करेंगे और जब हमारा विबसायट फाइनल हो जाएगा तो उसके बाद यहां पे settling पालिंस ह sangat है इसका बाएं यहां पर कोई काम नहीं है इसम्ट video करें और ऑन उसके बाद भूद चलिए को इसके बाद यहां करेंगे अर्ड न्यू प्लींश पर हम यहां पर करेंगे करने यहां पर project प्लगिन यहां पर डाउनलोड करेंगे तो यहां पर जैसे वूकॉमर्स को टाइप करेंगे तो आपके सामने यह वूकॉमर्स नाम का प्लगिन्स है जो कि आपके सामने आ जाएगा तो इस प्लगिन्स को हम यहां पर इंस्टॉल करेंगे और इसके साथ साथ में हम यहां पर और भी plugins को अभी यहां पर install करेंगे, rank math plugin को यहां पर install करेंगे, जो कि आप सब को पता है, rank math जो है, SEO का काम करती है, SEO करने में हमारी मदद करता है, ठीक है, तो यहां पर rank math plugins आ गया, इसे भी हम यहां पर install यहां पर कर लेते हैं, और then उसके बाद यहां पर हम एक और plugin करेंगे, जो कि Elementor का है, तो यहां पर search visit में हम फिर सेitive Elementor को यहां पर type करेंगे और यह Elementor का plugin सैंटो हमारे सामने यहां पर आजाएगा, तो यहां पर आप देख सकते हैं, जो plugin Elementor का है तो इसे हम यहां पर इंस्टॉल करेंगे और स्ञाजरब कीपर स्टनाम का ऐसं प्लग इन को भी अमthese इंस्टॉल Κरने ट्रेक्प तो हैं एक सबूरत हो गया है अभी नहीं देट को आने यहां च इनrí भी ले कराएंगे तो उसमें हमें एक अलग प्लग इन्स की जुरत परेगा तो उसके लिए बाद में प्लग इन को इंस्टॉल करेंगे फिलाल हम इसी प्लग इन्स पे यहां पे हम काम करते हैं तो अभी हम क्या करेंगे बलक में सभी को सेलक्ट करेंगे और यहां पे लाइट एस कि यहां पर activate हो जाएग़ यहां पर सारे पना दल समय है उर्ट को इन स्टॉल यहां पर activate आँ सुंड प्लगिन है इन्सटॉल हो चुकत हैEst तो हम यहां पर यहाँ पर किलीन करेंगे करना है यहां सब्सक्राइब करहते हैं हम पर क्लीन उट opportun करना। है यहां सेटिंग करने के लित VCP करने के लिएक सबुक्राइब का जो setup है वो setup आ जाएगा ठीक है तो यहां पर यहां पर set my store पर हम यहां पर click करेंगे और हम इस website को एक business के लिए बना रहे हैं तो अभी फिलाल के लिए हम इसको business पर continue करते हैं और यहां पर कुछ आपसे details मांगेगा तो वह details आप यहां पर fulfill कर देज़ेगा तो उसके बाद यहां पर आप कहां से हैं वोची select किज़ेगा email id accept किज़ेगा और यहां पर यहां पर बोलड़ा है कुछ plugins को यहां पर install करने के लिए तो अभी हमें इन सभी plugins का यहां पर कोई काम नहीं है तो देन उसके बाद यहां पर install पर click करेंगे तो यह हमारा जो WooCommerce का है वह भी यहां पर setup हो चुका है उसके बाद हम यहां पर क्या करेंगे rank math को यहां पर setup करने के लिए क्या करेंगे तो rank math नाम का जो plugin हमने install किया था उसको हम यहां पर select करेंगे तो अभी इसका हमें कुछ और यहां पर करना नहीं है इसको हम यहां पर skip करेंगे क्योंकि इसका भी setup हम बाद में ही करेंगे जब हमारा product यहां पर display हो जाएगा ठीक है क्योंकि इसमें ऐसे कुछ settings है जिनको करन अभी possible नहीं है जब हम product को display कराएंगे तब जाके उसका setting करना पड़ेगा ठीक है तो अभी फिलाल के लिए हम इतना ही रहने देते हैं और यहां पर हम एक काम करेंगे यहां पर product को यहां पर कैसे add करना है उसके बारे में हम जानते हैं तो write down यहां पर जाएंगे product के अंदर creator में All यहां यहाँ पर जो एडड new product पर आपको किलिक करना है त्यकिए add new product पर जैसे आप यहां पर किलिक करने 돼ट अब आप्के सामने प्रोड़कट लीश्ट करने के लिए leuke आप को option मिल जाएगा दोस्तों यहां पर product को एड़ करने से पहले आप लोगों से एक ट्रिवेस् यह आपर दिखाने के आप्रियार्स करना हो, जैसे आप यहाँ पर स्र्च विजिट में आएँगे। यहाँ पर स्यूपलिए लिखे और इंटर में टाइप करेंगे। यहाँ नाम यहाँ पर यहाँ पर वीडियो बनायÄ था था राlyते है। कौन-कौन सी बातों को धियान में रखा जाता है ताकि जब आपका जब यहां पर प्रोड़क्ट गूगल में आए तो वह जो आपका जो है गूगल में टॉप पेज़ेस के अंदर में आपका प्रोड़क्ट वहाँ पे रैंक कर पाए मतलब कहुने का मतलब है कि आपका जो product है उसका एक perfect SEO हो पाए तो उस SEO को करने के लिए आपको क्या क्या चीजों को आपको ध्यान में रखना होता है वो सारक सारा हमने इस वीडियो में हमने बताया हुआ है तो आप एक बाद प्लीच इस वीडियो को आप ज़रूर दिखिएगा देन उसके बाद आ SEO यहां पर प्रोड़क्त को एड किजिएगा और यहां पर प्रोपर आप यहां पर SEO बना के product को एड किजिएगा ताकि जब भी आपका जो product है वो जो है वो आपका Google rank में आ सके तो अभी हम फिलाल जो है इसमें product को एड यहां पर आपको सिर्फ एक इक्जामपल दिखाते है आपको यहां पर किस प्रकार से product को एड करना होता है तो उसके लिए हम यहां पर क्या करेंगे एक product का यहां पर टाई ताइंटल कैसे डालना है इसके लिए भी हमने SEO वाले video में आपको बताया था और प्रोड़क्त करना है और वहापको बड़ा बम भी और वीडिव में बत short description को आपको हमेशा यहां पे आपको short description देना है और यहां पे आपको long description देना है तो यहां पे आपको नीचे जब हम देखते हैं यहां पे long description यहां पे हम लिखेंगे तो long description को यहां पे हम दे लेते हैं और then उसके बाद यहां पे long description को आपको लिखना है और then उसके बाद अगर प्रोडक्त है यह हमारा है क्लिक करेंगे तो इसे हम यहां पर टिक करदेंगे क्योंकि इस प्रोड़क्त का हम इलक्रोनिक बेज़ेंगे तो अभी यहां पर क्या करेंगे, यहां पर आपसे पुछ रहा है कि यह प्राइज, मतलब आप जो प्रोडक्ट यहां पर एड करेंगे उसका जो एक market price क्या होगा, तो market price वही होता है दोस्तों, जो कि क्रॉस करके आता है, अगर हम आपको किसी भी यह website पर अगर हम दिखाते ह तो जैसे कि देखते हैं इस वेबसाइट पर है कि नहीं है तो अभी हम इसका प्रोडक्ट यहां पर ओपन करते हैं और देखते हैं इसके वेबसाइट पर दिया है या फिर नहीं दिया है तो यहां पर अगर आप यहां पर आप देख सकते हैं यह $71 एक प्रक्रॉस करके आ है तो यह Memmar계र प्रक्षप और यह जो 68 toad. यह करुंब विखने जो मार्किट-प्राइज है करें उसको मार्केट-फ्राнетर फ्राइज हमारा इस प्रोड़क्ट पही यहाँ पर यहाँ पर और हम जो है 25 स्वामिश करते हैं ठीक है क्या तो आपको यहां पर इस प्रकार से यहां पर लिखना है और इसके बाद यहां पर क्या करना है यहां पर ऐक को फीचर्स इमेज आपको यहां पर अपलोड करना होता है थ्याजिक है ताकि आपकी यहां-णी प्रोड़्ट करेंगे यहां पर फीचर इमेज हम यहां पर लगाते हैं तो इसको हम यहां पर सलेक्ट करेंगे और इसके बाद यहां पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहां पर प्रोडेक्ट गैलरी के अंदर में हम यहां पर तीन से चार इमेज यहां पर लगाएंगे ठीक है तो अभी हमने एक इ मिलेजियस हमने लगा दिया है अभी हम और इस प्रोडक्ट के अंदर में कुछ नहीं करना होता है अभी हम इसको यहाँ पर पब्लिस कर देंगे ठीक है treatment और यहाँ पर अपना इक प्रोडक्ट अपस्को प्रोपर इस वीडीयो में उस प्रकार्ट से यहाँ पर प्रोड़ट को एड किज़ेगा तलि three-day-day-day-day शो प्युक्यर के लिए और इसी के लिए हमने यहां पर आपको Rank Math plugin यहां पर इंस्टाल कराया है तो तो गाइस अभी जो इस product को एक बार यहां पर आपका यहां पर कुछ इस प्रकार से आपका images आएंगे और यहां पर अलग अलग images आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा और रायट डॉन तो अभी दोस्तों इस विडियो में जो है इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं अगर आपको यह वीडियो हमारा पसंद आया को लाइक कीजिए चैनल पर पहले बार आजे तो चैनिल को सब्क्राइब कीजिए ज़ादाश-बोगों को इस्वीडियो को को share कीजिए ताकि उन्हें भी इस प्रकार की website को डिजाइन करने में आसानी हो सकता है इसी वीडियो को share करने से आपके पास कोई client आ जाए ठीक है अगर आप एक website designer है तो इस वीडियो को जरूर पिलिए जाहिन जेवान